नमस्कार, आप देख रहे हैं sabsetejnews. खबर है हरियाणा के गुरुग्राम से, जहां एक राजनेता और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री mulayam singh yadav का एक निजी अस्पताल में तिरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया। आइए जानते हैं उनके राजनीतिक करियर के बारे में। mulayam singh yadav ने 55 साल के लंबे राजनीतिक करियर में विधायक से लेकर शुरुआत की और तीन बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। यही नहीं, वे 7 बार सांसद रहे और 8 बार विधायकी का चुनाव जीता। उन्नीस सौ सड़सठ में विधायक बनने वाले मुलायम सिंह ने फिर मुड़कर नहीं देखा। मुलायम सिंह यादव भारत और हिंदी बेल्ट की राजनीति में पाँच दशकों से ज़्यादा समय तक सक्रिय रहे। पचपन सालों की राजनीतिक करियर में मुलायम सिंह यादव भारत के प्रधानमंत्री बनते बनते रह गए। वे देश के रक्षा मंत्री बने, सात बार सांसद रहे, आठ बार विधानसभा में विधायक रहे और एक बार एमएलसी भी बने। मुलायम सिंह की पचपन सालों की राजनीतिक यात्रा उतार चढ़ाव से भरी रही है। यह एक गांव से एक साधारण व्यक्ति के निकलकर लोकतांत्रिक व्यवस्था में शीर्ष तक पहुंचने की रोमांचक कहानी है, जहां उन्होंने अपने नेतृत्व कौशल और राजनीतिक प्रबंधन के दम पर इंदिरा राजीव और अटल आडवाणी के दौर में अपनी पहचान बनाई। एक नज़र डालते हैं उनके राजनीतिक करियर पर। राम मनोहर लोहिया और राजनारायण द्वारा राजनीति की शिक्षा पाने वाले मुलायम सिंह यादव उत्तर प्रदेश के जसवंत नगर विधानसभा सीट से उन्नीस सौ सड़सठ में पहली बार विधायक बने। उन्नीस सौ चौहत्तर में मुलायम सिंह यादव जसवंत नगर विधानसभा सीट से ही भारतीय क्रांति दल के टिकट पर विधायक बने। उन्नीस सौ सतहत्तर में मुलायम सिंह यादव भारतीय लोक दल के टिकट पर इस सीट से फिर विधायक बने। मुलायम सिंह यादव जसवंत नगर सीट से ही उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ इक्यानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में विधायक बने। उन्नीस सौ छियानवे में मुलायम सिंह यादव मैनपुरी लोकसभा सीट से पहली बार सांसद बने। उन्नीस सौ अंठानवे में नेताजी संभल से दूसरी बार सांसद बने। उन्नीस सौ निन्यानवे में मुलायम सिंह यादव संभल और कन्नौज से सांसद बने। दो हज़ार में उन्होंने कन्नौज से इस्तीफा दे दिया। दो हज़ार चार लोकसभा चुनाव में नेताजी फिर से मैनपुरी सीट से उतरे और जीत हासिल की, लेकिन दो हज़ार चार में उन्होंने इस्तीफा दे दिया। दो हज़ार नौ में मुलायम सिंह यादव पांचवी बार मैनपुरी से सांसद चुने गए।
2014 में 16वीं लोकसभा के लिए मुलायम सिंह यादव ने आजमगढ़ और मैनपुरी पे पर्चा भरा। उन्होंने दोनों जगह से जीत हासिल की, लेकिन बाद में मैनपुरी से इस्तीफा दे दिया। इस तरह वे छठी बार सांसद बने। 2019 में मुलायम सिंह यादव एक बार फिर से मैनपुरी लोकसभा सीट से उतरे और जीत हासिल की। मुलायम सिंह यादव 55 साल के राजनीतिक करियर में तीन बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। नेताजी पहली बार उन्नीस सौ नवासी में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। 1990 में केंद्र में वीपी सिंह सरकार के गिरने के बाद मुलायम सिंह यादव चंद्रशेखर की जनता दल सोशलिस्ट से जुड़ गए और कांग्रेस के समर्थन से CM पद पर बने रहे। अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे में जब कांग्रेस ने इस सरकार से समर्थन वापस ले लिया तो मुलायम सिंह यादव की सरकार गिर गई। उन्नीस सौ तिरानवे में मुलायम सिंह यादव दूसरी बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। उन्नीस सौ बानवे में मुलायम सिंह ने समाजवादी पार्टी की स्थापना की। नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे में राज्य में चुनाव होने थे। इससे पहले मुलायम सिंह ने बहुजन समाज पार्टी से गठबंधन कर लिया। चुनाव नतीजों के बाद मुलायम सिंह बीजेपी को सत्ता में आने से रोकने में कामयाब रहे और स्वयं CM बने। उन्नीस सौ पंचानवे में मायावती के समर्थन वापस के बाद ये सरकार भी गिर गई। मुलायम सिंह यादव सितंबर 2003 में फिर से यूपी के CM बने। 2002 में मायावती और बीजेपी ने मुलायम को रोकने के लिए गठबंधन कर लिया। मायावती CM बनी, लेकिन 25 अगस्त 2003 को बीजेपी ने इस सरकार से समर्थन वापस ले लिया। इसके बाद बीएसपी के बागियों, निर्दलीय और छोटे दलों की मदद से मुलायम सिंह यादव ने सितंबर 2003 में अपनी सरकार फिर से बना ली। उन्नीस सौ छियानवे में मुलायम सिंह यादव मैनपुरी लोकसभा से जीतकर संसद पहुंचे। इसी साल केंद्र में कई पार्टियों के समर्थन से यूनाइटेड फ्रंट की सरकार बनी। मुलायम सिंह की पार्टी ने इस सरकार का समर्थन किया और वे देश के रक्षा मंत्री बने। तब एच डी देवेगौड़ा देश के प्रधानमंत्री थे। हालांकि यह सरकार उन्नीस सौ अंठानवे में गिर गई। नब्बे के दशक में एक दौर ऐसा भी आया जब नेताजी देश के PM बनते बनते रह गए। बात उन्नीस सौ छियानवे की है। लोकसभा चुनाव में कांग्रेस को हार का सामना करना पड़ा था। इसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी ने प्रधानमंत्री पद की शपथ ली थी, लेकिन बीजेपी के पास भी बहुमत नहीं था। बीजेपी को इस चुनाव में एक सौ इकसठ सीटें मिली थीं। तेरह दिन बाद अटल बिहारी वाजपेयी ने इस्तीफा दे दिया। इसके बाद सवाल खड़ा हुआ कि अब नई सरकार कौन बनाएगा।
कांग्रेस के पास 141 सीटें थी, लेकिन कांग्रेस गठबंधन सरकार बनाने के पक्ष में नहीं थी। इसके बाद मिलीजुली सरकार बनाने की पहल शुरू हुई। PM पद के लिए सबसे पहले वीपी सिंह और ज्योति बसु का नाम उछला, लेकिन दोनों ही के नाम पर अंतिम सहमति बन नहीं पाई। इसके बाद लालू यादव और मुलायम सिंह यादव का नाम सामने आया। तब तक लालू चारा घोटाला में फंस चुके थे, इसलिए उनका भी नाम कट गया। मुलायम सिंह का नाम लगभग तय माना जा रहा था, लेकिन ऐन मौके पर लालू ने सियासी चाल चली और उनकी उम्मीदवारी का विरोध कर दिया। शरद यादव भी विरोध में शामिल हो गए। इस तरह मुलायम का नाम भी PM पद की रेस से हट गया। आखिरकार एच डी देवगौड़ा देश के PM बने और मुलायम सिंह यादव रक्षा मंत्री। 1999 में हुए लोकसभा चुनाव में भी किसी दल को बहुमत नहीं मिला। तब एक बार फिर मुलायम का नाम PM पद की रेस में आया, लेकिन एक बार फिर मुलायम के नाम पर यादव नेता सहमत नहीं हुए। मुलायम सिंह ने एक बार कहा था कि वे प्रधानमंत्री बनना चाहते थे, लेकिन लालू प्रसाद यादव, शरद यादव, चंद्रबाबू नायडू और वीपी सिंह के कारण प्रधानमंत्री नहीं बन पाए।